दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं खेल संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आप अपने एग्जाम से पहले इन क्वेश्चन को जरूर पढ़ के जाना, वेरी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन देखते हैं हम, आगामी एशियाई खेलों की मेजबानी कौन सा देश करेगा? इंपॉर्टेंट है, इसका उत्तर किनको पता है? तो भाई इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन देश करेगा। आगामी एशियाई खेलों की मेजबानी चीन देश करेगा। याद कर लेना, नोट कर लेना, आ सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, बास्केटबॉल के शीर्ष खिलाड़ी माइकल जॉर्डन के देश का प्रतिनिधित्व करते हैं। दोस्तों कौन से देश का करते हैं इन चारों में से? इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अमेरिका देश का। याद कर लेना, आ सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्रिकेट वर्ल्ड कप 2011 की जीत के दौरान भारतीय टीम का कप्तान कौन था? दोस्तों आपको बताना इन चारों में से भारतीय टीम का कप्तान कौन था 2011 में वर्ल्ड कप जब जीता था हमने, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, Mahendra Singh Dhoni. सभी को पता होगा, बेहद ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद कर लेना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, कौन से प्रधानमंत्री के प्रयासों का नतीजा है दिल्ली में एशियाई खेलों का आयोजन? दोस्तों आपको बताना है ऐसे कौन से प्रधानमंत्री थे जिनके प्रयासों से एशियाई खेल दिल्ली में हुए थे। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जवाहरलाल नेहरू। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं हम, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को याद कर लेना, आ सकता है आपके एग्जाम में। फीफा खेल का आरंभ किस वर्ष हुआ था? दोस्तों वो हुआ था 1930 में। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल राइट आंसर है, याद कर लेना, 1930 में फीफा खेल का आरंभ हुआ था। आगे देखते हैं हम, 1996 में क्रिकेट वर्ल्ड कप जीत के दौरान श्रीलंका के कप्तान कौन थे? दोस्तों आपको बताना है चारों में से 1996 के क्रिकेट वर्ल्ड कप के दौरान श्रीलंका के कप्तान कौन थे? ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही उत्तर है इसका, अर्जुन राणातुंगा। याद कर लो, इंपॉर्टेंट है, आ सकता है आपके एग्जाम में। दोस्तों इसी प्रकार क्वेश्चन आने वाले हैं। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताना कि आपको कितने क्वेश्चन आते हैं, और यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना, वीडियो अभी तक शेयर नहीं करा तो शेयर कर देना। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, भारत का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम किस शहर में स्थित है? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और ये क्वेश्चन का आंसर सभी को पता होना चाहिए। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दिल्ली में। दोस्तों भारत का सबसे बड़ा इंडोर स्टेडियम कहाँ पर है? दिल्ली में। याद कर लेना, आ सकता है आपके एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, कौन सा खेल है जिसमें हुत्तू तुत्तू बोला जाता है? दोस्तों इन चारों में से आपको बताना है कौन सा खेल है जिसमें हुत्तू तुत्तू बोला जाता है। बेहद ही इजी क्वेश्चन, सभी को पता होना चाहिए। कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी, कबड्डी, ठीक है, जिसमें हुत्तू तुत्तू बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, भारत रत्न प्राप्त करने वाला एकमात्र खिलाड़ी कौन है? दोस्तों आपको बताना है इन चारों में से सही उत्तर, वो है ऑप्शन नंबर डी, सचिन तेंदुलकर। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ सकता है और कई बार पूछा गया है क्वेश्चन। तो भारत रत्न प्राप्त करने वाला एकमात्र खिलाड़ी कौन है? सचिन तेंदुलकर। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, भारतीय क्रिकेट टीम के कौन से कप्तान को कैप्टन कूल कहा जाता है? सभी को पता होगा, बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर इसका बी बिल्कुल सही है, महेंद्र सिंह धोनी को कैप्टन कूल के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, इनमें से किसे हिंद केसरी का खिताब हासिल प्राप्त है? दोस्तों आपको बताना है इन चारों में से कौन है जिसे हिंद केसरी का खिताब हासिल है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, चंदकी राम को। याद कर लो, इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। जीतू राय को राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2016 किस खेल के लिए प्राप्त हुआ था? दोस्तों आपको बताना है जीतू राय को राजीव गांधी खेल पुरस्कार 2016 में किस खेल के लिए दिया गया था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट है, इसका निशानेबाजी के लिए दोस्तों दिया गया था 2016 में। ठीक है, और ये तो आपको पता होगा कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज हो चुका है। ठीक है, और नीचे कमेंट करके बताओ कि इसका नाम क्या रखा गया है। करंट का क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, तो कमेंट करके जरूर बता कर जाना आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अतिरिक्त खिलाड़ी किस खेल में होते हैं? दोस्तों आपको बताना है इन चारों में से सबसे ज़्यादा खिलाड़ी कौन से खेल में होते हैं। ए शतरंज में, बी क्रिकेट में, सी टेबल टेनिस में और डी वॉलीबॉल में। तो इसका सही उत्तर तो सभी को पता होगा, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इन चारों के मुकाबले सबसे ज़्यादा खिलाड़ी होते हैं क्रिकेट में। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। भावना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक में किस स्पर्धा के लिए रजत पदक जीता? दोस्तों आपको बताना है इन चारों में से कौन से खेल के लिए भावना पटेल ने रजत पदक जीता था। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, टेबल टेनिस। याद कर लेना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस बार आपके एग्जाम में आ सकता है। तो भावना पटेल ने टोक्यो पैरालंपिक में टेबल टेनिस में दोस्तों रजत पदक जीता था। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। पैरालंपिक में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? दोस्तों आपको बताना है सर्वप्रथम किसने गोल्ड जीता था पैरालंपिक में। प्रथम महिला आपको बतानी है वो है ऑप्शन नंबर डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा अवनी लेखारा। याद कर लेना, इस बार आपके एग्जाम में आ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। किस खेल में अंपायर होते हैं? बहुत ही इजी क्वेश्चन, सभी को इसका उत्तर पता होगा। A cricket, B hockey, C kho kho या D kabaddi. Right answer option number A cricket. याद कर लेना, आ सकता है आपके एग्जाम में। तो दोस्तों आज हमने स्पोर्ट्स से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए करा दिए हैं और ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो आप इन क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लेना। और जिन बच्चों का एग्जाम है आप इस वीडियो को उन तक पहुंचा सकते हैं, उनका थोड़ा हेल्प हो जाएगा, तो शेयर जरूर कर देना। वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना और हाँ, यदि आप चैनल पर नहीं हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। हम आपके लिए पल पल की जानकारी लाते रहते हैं और जी के वीडियो आपके लिए डेली आएगा, तो चैनल पर ऐसे ही बने रहना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखना। जय हिंद।